हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, नवरात्रि की लख लख बधाइयों के साथ शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो दोस्तों, आज बहुत ही यूनिक रेसिपी बनने वाली है, बहुत क्विक बन भी जाएगी और सबको बहुत पसंद आएगी, बहुत टेस्टी लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। तो आज मैं बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ, तो वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है दोस्तों। तो मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए फ्रूट को धो ले अच्छे से और इसे हमें कट करना है। तो फ्रूट को काटने के लिए जिस चाकू का भी आप इस्तेमाल करें तो ध्यान रखें कि चाकू अच्छे से साफ से धुला हो, प्याज और लहसुन के उसमें दुर्गंध ना आ रही हो, तो इस बात का आप बहुत ध्यान रखें। तो हम फ्रूट को काट लेते हैं। तो फ्रेंड, हमने सारे फ्रूट को कट कर लिया है। ये है सेब, खीरा और ये है अनार के दाने और केला। तो मेरे पास यही फ्रूट था तो मैंने ये ले लिया। तो आप ये ना सोचिए कि मेरे पास ये फ्रूट नहीं है तो हम ये रेसिपी नहीं बनाएंगे। आपके पास जो भी फ्रूट हो उसे आप ले लें और कट कर लें। अब हम इसके लिए एक लेंगे मिक्सिंग बोल। मिक्सिंग बोल में हम इस सारे फ्रूट को ट्रांसफ़र करेंगे। तो दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है दोस्तों तो मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब और उसके बगल में बेल आइकन जो है उसे भी आप जरूर से प्रेस कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड, आज हम इस फ्रूट से बना रहे हैं fruit chaat. ये सबको बहुत ही यमी लगती है खाने में और बहुत ही क्विक बन भी जाती है, बहुत अच्छी लगती है रेसिपी। तो जो बच्चे फ्रूट खाना पसंद नहीं करते हो तो आप इस टाइप से उन्हें fruit chaat बना के दोगे तो वो कभी मना नहीं करेंगे और फटाफट से खा भी लेंगे और बच्चों को सारे पोषक तत्व भी मिल जाएंगे। तो आप ये रेसिपी अपने डेली लाइफ में ज़रूर ही ट्राई करो, बहुत ही यमी लगते हैं और बहुत ही क्विक रेसिपी है। तो सारा ही मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे कुछ यमी वाला मसाला कि हमारा और भी बहुत टेस्टी हो जाएगी fruit chaat. तो सबसे पहले हम डालते हैं थोड़ा सा काला नमक, बहुत ही यमी लगते हैं इसमें। थोड़ा सा भुने जीरे का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर, हल्का सा ही डालें, ज़्यादा ना डालें। थोड़ा सा चाट मसाला, चाट है तो चाट मसाला तो जाएगा ही। थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा सादा नमक, हल्का सा ही डालें क्योंकि हमने इसे में काला नमक भी डाला है। और साथ ही जाएगा थोड़ा सा चीनी।
बहुत बढ़िया लगते हैं। हल्का सा ही डाल रही हूँ मैं, आधा चम्मच। आप ज़्यादा डालना चाहते हो तो 1 चम्मच डाल सकते हो। अगर आप चीनी नहीं डालना चाहते दोस्तों तो इसमें आप शहद का भी प्रयोग कर सकते हो। 1 चम्मच शहद डाल दें, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो उसी के साथ मैं ये डाल दूंगी फ्रेश पुदीने की पत्ती, बहुत ही मस्त स्वाद लगता है। तो सारा ही मैं डाल दूंगी। तो Recipe अच्छी लग रही है दोस्तों तो एक लाइक फटाफट से कर दें, बाद में आप लाइक करना भूल जाते हो। तो अब हम इसे मिला लेंगे। तो मिलाने के लिए क्या करें दोस्तों, इस टाइप से हम मिलाएंगे इसे, सारा ही मसाला इसमें कोट हो जाए। तो आप कोशिश करें दोस्तों कि फ्रूट हमारा ताज़ा ही हो और कटे हुए फ्रूट को ज़्यादा देर तक आप ना रखें, नहीं तो फिर नुकसान करता है। तो इस टाइप से आप मिला सकते हो या आप स्पून का भी प्रयोग कर सकते हो। तो देखिए कितनी डिलीशियस लग रही है हमारी ये fruit chaat. तो दोस्तों बहुत ही हेल्दी Recipe बनके हमारी तैयार है fruit chaat. देखने में जितनी यमी लग रही है, खाने में उससे कई ज़्यादा बेहतर है, बहुत ही यमी लगती है। तो अभी नवरात्र चल भी रहा है, तो आप हर नवरात्रि के दिन तो आप मॉर्निंग में इसे अगर ब्रेकफास्ट में यूज करोगे तो आपको दिन भर एनर्जेटिक भी रहोगे और फिर स्वाद भी इसका बहुत अच्छा आता है। तो आप जो चीज़ इसमें नहीं खाते हो नवरात्र के व्रत में तो आप इसको स्किप कर दो और इस टाइप से आप कट करके fruit chaat बनाएं तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो Recipe अच्छी लग रही हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.